गगन यानी आसमान और gaganyaan यानी आसमान तक ले जाने वाला यान। तो भारत से एक gaganyaan जा रहा है गगन की ओर, जिसमें होंगे अंतरिक्ष यात्री। इससे पहले यूएसए, रशिया, चाइना जैसे देशों ने अपने अंतरिक्ष यात्री अपनी स्पेसशिप में भेजे अंतरिक्ष में। भारत ने अभी तक ऐसा नहीं किया, लेकिन भारत ये करने वाला है और इससे जुड़ा पहला सबसे महत्वपूर्ण टेस्ट जो है वो होने वाला है और आज हम बात करेंगे उसी के बारे में। पहला अबोर्ट मिशन gaganyaan का क्या है ये मिशन, क्या है इसके बारे में बातें जानेंगे इस वीडियो में। Welcome to GyanKosh. आगे बढ़े इससे पहले आपके लिए एक सवाल, पहला इंडियन व्यक्ति जो कोई स्पेस में गए हो या गया हो या गई हो, उनका नाम क्या है? राकेश शर्मा, कल्पना चावला, नागराज राव या M S Swaminathan. I hope आपको पता होगा, बचपन में हम सब पढ़ते हैं कि पहले अंतरिक्ष यात्री इंडिया से कौन हुए। आप अपना आंसर कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। अब आते हैं दोबारा gaganyaan के ऊपर। तो gaganyaan mission है क्या? gaganyaan mission भारत का पहला अंतरिक्ष मिशन है जो मैंड फ्लाइट टू स्पेस है, यानी पहली बार भारत के लोग भारत के शिप पे अंतरिक्ष में जाएंगे। और ये प्रोजेक्ट 2018 में अनाउंस किया गया था और इसमें तीन लोग, तीन क्रू मेंबर्स जाएंगे और इट्स, इसके अंदर जो अंतरिक्ष यात्री होंगे, जैसे अगर अमेरिका से आप जाते हैं तो आपको एस्ट्रोनॉट्स नाम पता होगा, अब मैं अगर रशिया से जाए तो कॉस्मोनॉट पता होगा, इंडिया से अगर आप जाएंगे तो कहा जाएगा व्योमनॉट्स, क्योंकि व्योम का मतलब क्या होता है? अंतरिक्ष संस्कृत में। तो भारत के व्योमनॉट्स उसमें चढ़कर जाएंगे अंतरिक्ष की ओर। gaganyaan यानी इंडिया का पहला मैंड स्पेस मिशन। इस स्पेस मिशन की खास बात यह है कि ये पहला होगा भारत की तरफ से और एक बहुत बड़ा प्रेस्टीजियस मिशन इंडिया के लिए है। तो जब कोई ऐसा स्पेस मिशन होता है तो उसके लिए कई स्तरों पर तैयारियां की जाती है। ये मिशन हालांकि कोविड के टाइम में क्योंकि डिले हो गया और कंप्लीट नहीं हो पाया, इसलिए थोड़ा रुक सा गया, लेकिन दोबारा इसको अब उसी गति से चलाया जा रहा है। अभी इंडिया के जो व्योमनॉट्स अंतरिक्ष में जाएंगे वो ट्रेनिंग ले रहे हैं कहाँ? ISRO में। इससे पहले वो रशिया से ट्रेनिंग लेके आ चुके हैं। तो कुछ ही दिनों में gaganyaan का पहला अबोर्ट टेस्ट डेमो होगा, जिसमें ISRO चेक करेगा कि क्या जो हमारा मिशन जाने वाला है, जो हमारे अलग-अलग इक्विपमेंट्स हैं वो पूरी तरह तैयार है भी या नहीं। तो नॉर्मली क्या है, जो तीन एस्ट्रोनॉट अंतरिक्ष में जाएंगे वो कितने दिन तक अंतरिक्ष में रहेंगे? सात दिनों तक। वो seven days they will remain in space. और इन्हें भेजा जाएगा जिसके थ्रू वो है G S L V M K three rocket, और इसी के अंदर होगा एक क्रू मॉड्यूल। ये देख रहे हैं, इसे कहते हैं क्रू मॉड्यूल, जहां पर अंतरिक्ष यात्री रहते हैं। और ये होता है सर्विस मॉड्यूल जो उसको घुमाता है। तो ये बहुत इस तरह का स्ट्रक्चर होता है जो अंतरिक्ष में से लेके जाता है। लेकिन जब आप ये मिशन भेजने वाले हैं, क्योंकि इसके अंदर अंतरिक्ष यात्री है, तो बहुत ज़रूरी है कि जो आपका स्पेस में मिशन जाए वो अच्छी तरह टेस्टेड हो। 21 अक्टूबर को जो स्पेसक्राफ्ट अंतरिक्ष में जाएगा उसकी ये टेस्टिंग होगी कि अगर कोई गड़बड़ बीच में हो जाती है तो क्या वो मिशन अबॉर्ट हो पाएगा या नहीं, क्योंकि उसके अंदर अंतरिक्ष यात्री रहेंगे, तो अगर ये ऑपरेशन गलती से भी फेल होता है तो जाने जा सकती है। इसलिए इसको, इसको लेकर ISRO पहले एक Abort Mission लॉन्च करने वाला है, यानी अगर कोई भी गड़बड़ हुई तो ये वापस आ जाए समय से। और इसकी जो लॉन्च व्हीकल है उसका नाम है टी वन डी वन, यानी जो अभी जो टेस्ट व्हीकल है इसका नाम है टी वन डी वन। इसके तहत अभी चेकिंग होगी कि जो अंतरिक्ष में जा रहा है मिशन ये किस हद तक सक्सेसफुल हो पाएगा। ये एक डेमोन्स्ट्रेशन है कि जो अंतरिक्ष यात्री इस क्रू में बैठ के जाएंगे, अगर कुछ गड़बड़ हो गई तो वापस दोबारा आ पाए, वापस इंडिया में, वापस सही सलामत सुरक्षित रूप से भारत में वापस आ पाए। तो लॉन्च व्हीकल जो जाएगी वो बाद में नीचे इस तरह बे ऑफ बंगाल में दोबारा आकर लैंड कर जाएगी, ताकि कोई भी अगर गड़बड़ी होती है तो इसका पता पहले साइंटिस्टों को हो कि किस तरह से कंट्रोल किया जाए। gaganyaan का एक Abort Mission है टेस्ट करने के लिए कि अगर गलती हुई और कुछ प्रॉब्लम्स आ गई तो वापस दोबारा आ पाए। ये पहला बहुत सक्सेसफुल स्टेज है किसी भी स्पेस मिशन का। हमें पता है अपोलो मिशन भी कुछ फेल हुए थे, कई एस्ट्रोनॉट अपनी जान गंवा चुके हैं, इंडिया ऐसा बिल्कुल भी नहीं चाहता, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये। तो नॉर्मली जो हमारा प्लान है अभी तक अंतरिक्ष में ले जाने का, ओरिजिनली जो मैन मिशन था 2022 में लॉन्च हो रहा था, हमें पता है, लेकिन वो हो नहीं पाया। तो अब जब डिलेड लॉन्च 2025 में इसकी लॉन्च है और 24 के अंत तक हमें इसके और कई टेस्ट हम करेंगे, तो प्लान ऐसा है कि लो अर्थ ऑर्बिट में जाएगा ये, फिर 5 से 7 दिन स्पेस में रहेगा, फिर जो मॉड्यूल है वो अलग हो जाएगा, या देख रहे हैं डी बूस्ट होगा, मॉड्यूल अलग होगा, और हम जो हमारा जिसमें स्पेस को बैठा होगा नीचे की तरफ आएगा और उससे फिर ये गुजरात के पास अरेबियन सी में ये गिरेगा और जो हमारे साइंटिस्ट हैं और हमारे एस्ट्रोनॉट हैं वो ढंग से लैंड कर जाएंगे। तो ये पूरी कहानी है gaganyaan की। लेकिन ये पूरे मिशन में अगर मान लो ऑर्बिट मॉड्यूल तक जाने से पहले, स्पेस में एंटर करने से पहले कुछ गड़बड़ हो जाए, उन्हें लगे कुछ टेक्निकल ग्लिच है, तो ये वहीं से ही वापस कैसे दोबारा नीचे उतर आएगा, इस पूरी चीज़ को चेक करने के लिए ये Abort Mission T V D one किया जाएगा, जो एक डेमोन्स्ट्रेशन मिशन है कि आप चेक कर रहे हो कि भाई अगर गड़बड़ होती है तो हम उसको कैसे कंट्रोल करेंगे। T V D one is a crew module जिसके अंदर आप बिल्कुल उसी तरह की चीज़ें तैयार करते हैं जिससे वो दोबारा आकर आपकी सेफ्टी की गारंटी ले पाए कि हाँ कोई भी दिक्कत अगर होती है तो आप मिशन को अबॉर्ट कर सकते हो। तो पहला भारत का जो gaganyaan की जर्नी होगी उसका पहला इंपॉर्टेंट टेस्ट ये है जो इसकी सेफ्टी सिक्योरिटी को चेक करता है। और ISRO इससे चेक करना चाह रही है कि कोई भी टेक्निकल ग्लिच या कोई भी गड़बड़ अगर हो तो हमारे एस्ट्रोनॉट्स को कोई दिक्कत ना हो और वो बिल्कुल सही सलामत सेफली वापस दोबारा लैंड कर जाए। तो ये जो पहला अबॉर्ट होगा टेस्ट क्रू का इस मंथ एंड में, यानी 21 तारीख को ये होने वाला है। इससे हमें जानकारी मिल जाएगी कि हमारा gaganyaan कितना सेफ है और अगर कोई गड़बड़ इस मिशन में होती है, जो भी जो डेमोन्स्ट्रेशन मिशन है, देखिए डेमोन्स्ट्रेशन मिशन का मतलब ये होता है कि आप डेमोन्स्ट्रेट करते हो कि क्या गड़बड़ हो रही है, क्या चीज़ें हैं, कैसे काम करती है। कोई गड़बड़ इस स्टेज में अगर आप हुई तो आप अपने असली जो आपका मिशन है जो बाद में जाएगा उसमें वो ग्लिचेस फिक्स कर सकते हो ताकि उनको वो दिक्कतें ना हो। तो ये है आपका गग-, gaganyaan mission और इस gaganyaan mission का पहला आपका जो एस्केप टेस्ट है कि जो आपका अगर कोई दिक्कत आ रही है मिशन में तो कैसे वापस आओ, उसको चेक करने के लिए आपका टेस्ट व्हीकल अबॉर्ट मिशन है जिसका नाम है, क्या नाम बताया था मैंने आपको, T V D one, test vehicle D one, और ये इसका एक तरह से डेमोन्स्ट्रेशन है। तो ये जल्दी पूरा होगा और हम पूरी तरह श्योर है कि हमारा जो gaganyaan है ये सक्सेसफुली गगन तक जाएगा, हमारे जो व्योमनॉट्स हैं अंतरिक्ष तक जाएंगे और ये इंडिया को चौथा ऐसा देश बनाएगा जिसने अपने खुद के व्हीकल से अपने एस्ट्रोनॉट्स को स्पेस में भेजा। तो ये था आज का वीडियो, देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Keep on watching GyanKosh.